Hello everyone, welcome to PW OnlyIAS। दोस्तों, ऑयल प्राइसेस की जब हम बात करते हैं तो आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि अचानक ना इनके प्राइस ऊपर नीचे होते रहते हैं एंड काफी फ्रीक्वेंटली होते हैं। कभी प्राइस अचानक कम हो जाते हैं, कभी बढ़ जाते हैं, कई बार इलेक्शन सीजन होता है तो प्राइस बहुत कम हो जाते हैं, राइट। तो आज के सेशन में हम थोड़ा जानने की कोशिश करेंगे कि लेट्स से अगर आपको दिल्ली में सौ रुपए लीटर तेल मिल रहा है या जितने का भी मिल रहा है, वो कैसे तय होता है, क्या-क्या फैक्टर्स रहते हैं उसके पीछे, एंड अकॉर्डिंगली किन किन कारणों की वजह से, चाहे डोमेस्टिक हो या इंटरनेशनल हो, किन कारणों की वजह से आपकी ये वेरिएशंस देखने को मिलते हैं, थोड़ा समझते हैं। देखो, अगर मैं थोड़ा आपको इसकी हिस्ट्री में लेके चलूं ना, तो अगर हम 2014 से पहले की बात करें, 2014 से पहले आपके जो ऑयल प्राइसेस थे वो पूरी तरह से गवर्नमेंट डिसाइड करती थी, यानी कि रेगुलेटेड प्राइसेस थे कि कितना प्राइस होना चाहिए। पर इसके बाद यहां पर हमारे प्राइस के अंदर एक तरह से डीरेगुलेशन देखने को मिलता है, यानी कि यहां पर मार्केट फोर्सेस का भी इंपैक्ट देखने को मिला। चाहे आपकी तेल की कितनी डिमांड है, रुपी टू डॉलर के बीच में क्या वेरिएशन है, मार्केट में ओवरऑल कितना यहाँ पे कच्चा तेल हमें देखने को मिल रहा है, बहुत सारे इस तरह फैक्टर्स डिटरमिन करते हैं तेल का दाम। अब आप लोग जानते होंगे ओएमसीज के बारे में। ओएमसीज क्या होते हैं? ओएमसीज आपके होते हैं ऑयल मार्केटिंग कंपनीज। आप लोगों ने एग्जाम्पल सुने होंगे भारत पेट्रोलियम के बारे में, इंडियन ऑयल के बारे में, एचपीसीएल के बारे में, ये सब ओएमसीज होती हैं, ठीक है। अब यहां से जो भी तेल आएगा ओएमसी से, अकॉर्डिंगली वो किसके पास जाता है? वो जाता है हमारे डीलर्स के पास, राइट। तो डीलर्स को किसी प्राइस के ऊपर ये तेल बेच रहे होंगे। मान के चलते हैं जस्ट एन एग्जांपल कि लेट्स से ये जो तेल बेच रहे हैं ना, ये छत्तीस रुपए पर लीटर के हिसाब से। मैं सिर्फ एग्जांपल देने के लिए आपको बता रहा हूं ताकि आप समझ पाओ कि पूरा प्रोसेस है क्या। तो हुआ क्या, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज ने जो आपके डीलर्स हैं उनको किसी प्राइस के ऊपर तेल बेचेंगे, बिल्कुल, तो लेट्स से वो प्राइस था छत्तीस रुपए। अब ये जो प्राइस आया इसके ऊपर हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्या लगाती है? वो लगाती है एक्साइज ड्यूटी। कौन लगाती है? हमारी जो केंद्र सरकार है, यानी कि हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है। अब आपको ध्यान में ये रखना है कि ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट एक्साइज ड्यूटी लगा रही है ये एक फिक्स्ड वैल्यू होती है, यानी कि यहां पे जैसे आप देख पाओगे लगभग ये तैंतीस रुपए के आसपास है। तो यानी कि ना हर लीटर के ऊपर, हर एक लीटर के ऊपर यहां पर तैंतीस रुपए जो एक्साइज ड्यूटी लगा रही है, कौन लगा रही है? Central government. तो आप नोटिस कर पा रहे हो छत्तीस रुपए तो क्या हुआ, यहां पर डीलर को जो प्राइस मिला था वो तैंतीस रुपए ऊपर से सेंट्रल गवर्नमेंट ने ले लिए, तो कितना हो गया छत्तीस प्लस तैंतीस, ये बन गया आपका सिक्सटी नाइन, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद यहां पर आपके जो डीलर्स थे भाई वो भी तो कुछ पैसा कमाएंगे, उनको भी तो कुछ कमीशन अपना चाहिए होगा, बिल्कुल ठीक बात है। तो वो डीलर का कुछ कमीशन होता है। लेट्स से मैं मान लेता हूं ये आपका लगभग चार रुपए है, तो हुआ क्या, पहले तो आपका जो आपका प्राइस टू डीलर्स था उसमें यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक्साइज ड्यूटी लगाई प्लस डीलर का कुछ कमीशन हुआ, तो टोटल ये 69 प्लस 4 बन गया 73। अब यहाँ तक तिहत्तर रुपए तो आ चुका है दाम। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट के बाद आपकी स्टेट गवर्नमेंट की भी तो बारी आएगी, वो भी तो अपना टैक्स लगाएगी। एंड वो टैक्स क्या लगाती है, वो लगाती है वैट। अब आप लोगों ने नोटिस किया होगा राजस्थान में पेट्रोल का दाम अलग है, मध्य प्रदेश में दाम अलग है, किसी और राज्य में अलग है। इसका कारण क्या है? कारण यही है कि यहाँ पर ना स्टेट गवर्नमेंट अलग अलग वैट लगाती है। किसी जगह आपको ये तीस परसेंट देखने को मिलता है, किसी जगह कुछ नंबर ये बदल सकता है। मान लेते हैं अगर ये तीस परसेंट हुआ तो ये जो मेरे पास वैल्यू आई थी ना सेवेंटी थ्री रुपीज की, इसके ऊपर अगर मैं थर्टी परसेंट लगाने की कोशिश करूँगा, यानी कि seventy three into point three, ये लगभग वैल्यू इक्कीस या बाईस रुपए के आसपास आएगी। तो ये जो इक्कीस बाईस रुपए होगा ये कौन लगाएगा, ये पैसा जा रहा है आपकी स्टेट गवर्नमेंट के पास। तो आप टोटल आप देख पाओगे 73 वैल्यू ऑलरेडी बन चुकी थी, उसमें बाईस रुपए आपका स्टेट गवर्नमेंट को चला गया, एंड इन दी एंड आपका जो पैसा था वो 94 रुपीज के आसपास आपको पेट्रोल देखने को मिल जाता है। तो होता क्या है ना, इस तरह से पेट्रोल का प्राइस डिटरमिन किया जाता है कि पहले आपके डीलर्स को जो प्राइस लगा by the oil marketing companies, उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक्साइज ड्यूटी लगाई, वो पर लीटर के हिसाब से होती है। फिर उसके बाद जो आपके डीलर का कमीशन हुआ वो ऐड हो गया, फिर स्टेट गवर्नमेंट ने अपने अपने स्टेट्स के हिसाब से कोई रेट लगाया जिसको हमने वैट बोल दिया, एग्जांपल थर्टी परसेंट लिया, एंड फाइनली जब हम सब चीजों को ऐड कर देंगे वो तेल मुझे और आपके जैसे कस्टमर्स को पे करना पड़ता है। तो इस तरह से हमारे यहाँ पे दाम इसका फाइनलाइज होता है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सर ऐसा कैसे हो जाता है कि इलेक्शंस के समय अचानक से प्राइस कम हो जाते हैं। देखो अगर हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो लेट्स से अगर यहाँ पर मैंने जो तैंतीस रुपए बोला था, अगर सरकार चाहे कम टैक्स लेना तो हो सकता है तैंतीस को तेईस रुपए कर दे। तो अपने आप यहाँ पर अगर आप एग्जांपल समझने की कोशिश करो, यहाँ पर मान लो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने दस रुपए टैक्स कम कर दिया तो दस रुपए नहीं कम होगा, दस तो यहाँ कम होगा ही होगा, उसके अलावा ये जो परसेंटेज था वो भी कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये तीस परसेंट लग रहा था ना, अगर आपकी यही वैल्यू यहाँ पर जो सेवेंटी थ्री आ रही थी, अगर यही वैल्यू सिक्सटी थ्री हो जाएगी तो तीस परसेंट इसका तो बीस से भी कम हो जाएगा। तो यहाँ पर ये वैल्यू सरकार के पास, जो आपकी राज्य सरकार है उसके पास जो वैल्यू जाएगी वो भी कम हो जाएगी। तो इस तरह से क्या होता है कि सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट के पास अच्छी खासी पावर्स होती है कि वो यहाँ पर आपके तेल के दाम को ऊपर या नीचे कर सकती है। अगर मान लो मार्केट में सरकार को चाहती है कि थोड़ा अपना टैक्स रेवेन्यू बढ़ाना, तो अकॉर्डिंगली वो चीज करी जा सकती है। अगर इंटरनेशनल मार्केट में दाम ऑलरेडी ज्यादा है एंड सरकार की कोशिश ये है कि लोगों तक उसका इंपैक्ट ना आए, तो उस केस में टैक्सेस को कम भी किया जा सकता है। अब आपके दिमाग में ना एक चीज आपको बिल्कुल रियलाइज करनी चाहिए। आज के समय अगर हम बात करते हैं ना तेल की, तो आपकी ये जो सारी चीजें थी ये जीएसटी के अंतर्गत नहीं आती।
They do not come under GST. क्योंकि अगर जीएसटी के अंदर आती होती तो सेंट्रल गवर्नमेंट अलग से और स्टेट गवर्नमेंट अलग से कैसे लगाता, तो ये चीजें आपकी जीएसटी के अंतर्गत नहीं आती। बहुत बार ये तर्क दिया जाता है कि अगर आपको पेट्रोल प्राइसेस कम करवाने हैं तो जीएसटी के अंदर लाना बेनिफिशियल हो सकता है, पर क्योंकि देखो स्टेट गवर्नमेंट है, वो भी चाहेंगे अपना अच्छा खासा रेवेन्यू उनको यहाँ से मिलता है, तो इस वजह से बहुत सारी स्टेट्स अग्री नहीं करती हैं इस चीज़ के। बट आने वाले फ्यूचर में हम एक्सपेक्ट जरूर कर सकते हैं कि ये चीज़ें भी आपकी जीएसटी में लाई जा सकती हैं। एक इंपॉर्टेंट बात आपको और ध्यान में रखनी है कि जब मैं बात कर रहा था ना 2014 से पहले की, यहां पर आपके जो प्राइजेस थे यहां पर 15 दिनों के बाद चेंज किया जाते थे, यानी कि उनमें जो वेरिएशन था, जो नंबर्स में चेंजेस थे, वो 15 दिनों के बाद देखने को मिल जाते थे। पर आज के समय हर सुबह 6 बजे आपको इनके प्राइस में वेरिएशन देखने को मिलता है। तो यानी कि जो प्राइजेस थे वो एक तो डीरेगुलेटेड तो है ही है, plus at the same time every day at six P M, sorry six A M यहाँ पर ये प्राइजेस में बदलाव आता है। तो अगर दोस्तों आप लोगों को ये टेबल क्लियर होगा ना कि कैसे कैसे ये वेरिएशंस होते हैं, उसके हिसाब से आपको कोई भी पूछे कि कैसे तेल के दाम ऊपर या नीचे हो रहे हैं, आप बहुत आराम से एक्सप्लेन कर पाओगे। एंड अगली बार जब कभी भी चाहे चुनावों की वजह से या किसी और कारणों की वजह से आपको ये प्राइजेस कम देखने को मिलते हैं, तो आप बहुत अच्छे से उसको आइडेंटिफाई कर पाओगे कि उसका क्या रीजन बना हुआ होगा। तो I hope दोस्तों ये जो वीडियो था आप सभी को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Thank you so much for joining, all the very best.